हेलो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको रूखे बालों को सिल्की, स्मूथ और शाइनी करने का एक Effective Home Remedy बताने जा रही हूँ। इसके इस्तेमाल से आपके बालों का ड्राइनेस पूरी तरह से दूर हो जाएगा, आपके बाल सिल्की, स्मूथ और शाइनी होंगे। साथ ही यह आपके हेयर ग्रोथ के लिए भी बहुत ही अच्छा है। इससे आपके बाल तेजी से लंबे होंगे और घने होंगे। लेकिन इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन को जरूर क्लिक कर लें, जिससे मेरे सभी नए वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सकेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके बाल काफी ड्राई होते हैं, जिन्हें मैनेज करना काफी मुश्किल होता है, लेकिन मेरे इस नुस्खे के इस्तेमाल से आपके बाल बहुत ज्यादा सॉफ्ट, स्मूथ होंगे, शाइनी होंगे, साथ ही हेयर ग्रोथ भी तेज होगा। इसके लिए सबसे पहले आपको लेना होगा चावल और उसे आपको पानी में भिगो के रखना होगा लगभग दो से तीन घंटे के लिए। चावल का पानी यानी कि राइस वाटर हमारे बालों के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होता है। इसके इस्तेमाल से हमारे बालों की ग्रोथ तेज होती है, जिससे हमारे बाल लंबे होते हैं। यह हमारे बालों को पोषण देता है। इसके अलावा यह हमारे बालों को सिल्की स्मूथ बनाने में और शाइनी बनाने में काफी मदद करता है। राइस वाटर की मदद से आप अपने बालों को खूबसूरत बना सकते हैं। आपको अपने बालों की लंबाई के हिसाब से चावल का पानी लेना है। अब इसमें आपको मिक्स कर लेना है कुछ बूंदे बादाम के तेल की। अब इसका इस्तेमाल करना है आपको। सबसे पहले आप अपने बालों को वॉश कर लें, बालों को शैम्पू कर लें। बालों को पानी से धोने के बाद सबसे आखिर में आपको इसका इस्तेमाल करना है। इसे अपने बालों पर लगाएं जड़ से लेकर सिरे तक और फिर अपने बालों को नेचुरली सूखने दें। इसके इस्तेमाल से आपके बालों की ग्रोथ भी तेज होगी और आपके बाल लंबे, घने, खूबसूरत होंगे, साथ ही सिल्की, स्मूथ और शाइनी भी होंगे। आप इसे शैम्पू के पहले भी यूज कर सकते हैं या शैम्पू के बाद भी यूज कर सकते हैं। यह बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव है बालों को खूबसूरत बनाने में, सिल्की, स्मूथ और शाइनी बनाने में। इसका इस्तेमाल जब भी आप अपने बालों को शैम्पू करें उसके पहले या उसके बाद में इसका इस्तेमाल आप करें, आपको बहुत ज्यादा लाभ मिलेगा। आपके बाल बहुत ही ज्यादा खूबसूरत होंगे। अगर मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज इसे लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में।